बहुत सारी ताकतें ये कोशिश कर रही हैं कि किसी तरह से the Kerala story पर रोक लग जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस पर रोक लगाने से मना कर दिया है। क्या कहा है सुप्रीम कोर्ट ने और क्यों ये सारे लोग इनके पीछे पड़े हैं, हम इसी वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने the Kerala story पर रोक लगाने की मांग ये कहते हुए खारिज कर दी है कि ये हेट स्पीच को बढ़ावा देने का मामला नहीं है। असल में केरला के जो लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट और कांग्रेस पार्टी है, उन्होंने फिल्म पर यह आरोप लगा दिया था कि ये हेट स्पीच को बढ़ावा देती है और ये ऑडियो विजुअल प्रोपेगेंडा है। याद कीजिए, यही आरोप द कश्मीर फाइल्स को भी लगा था और इसीलिए आजकल लोग द कश्मीर फाइल्स से तुलना कर रहे हैं the Kerala story की। और अब इस मामले पर असल में सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई करने से ही इंकार कर दिया, रोक लगाने से भी इंकार कर दिया, जाहिर है। इस मामले में जस्टिस के एस जोसेफ और बी वी नागरत्न की बेंच से वकील निजाम पाशा और सीनियर एडवोकेट कपिल सिब्बल ने मामले में तत्काल सुन, सुनवाई करने की मांग की थी। उन्होंने बेंच से कहा था कि फिल्म शुक्रवार को रिलीज होने वाली है और फिल्म के ट्रेलर पर अब तक एक करोड़ साठ लाख व्यूज आ चुके हैं। निजाम पाशा ने कोर्ट में कहा, यह फिल्म हेट स्पीच के सबसे खराब और निचले दर्जे की मिसाल है, ऐसा कहा गया कोर्ट में। और यह फिल्म पूरी तरह से सिर्फ एक ऑडियो विजुअल प्रोपेगेंडा है। एससी ने इस पर जवाब दिया और सीधे तौर पर कहा कि हेट स्पीच के कई प्रकार होते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई व्यक्ति अचानक पोडियम पर जाकर बेतरतीब ढंग से हेट स्पीच फैला रहा है। फिल्म को सर्टिफिकेशन मिल चुका है और सेंसर बोर्ड ने फिल्म को रिलीज की अनुमति दी है। यहाँ पे बड़ा पक्ष साफ किया है और मजबूती से रखा है सुप्रीम कोर्ट ने कि भाई अगर सेंसर बोर्ड ने अगर इसको पास कर दिया है तो आप हमारे पास क्यों आ रहे हैं। और सीधे तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम इस पर कोई टैग नहीं लगा सकते। अगर आप फिल्म के रिलीज होने के फैसले को चुनौती देना चाहते हैं तो आपको सही प्लेटफॉर्म और फोरम के जरिए कोशिश करनी चाहिए। वहीं जस्टिस नागरत्न ने कहा कि इस मामले में आपको पहले हाई कोर्ट में गुहार लगानी चाहिए थी। इस पर जवाब देते हुए पाशा ने कहा कि फिल्म रिलीज होने में सिर्फ कुछ ही दिन रह गए हैं, इसीलिए उन्होंने मामले में सुप्रीम कोर्ट में हस्तक्षेप याचिका दायर की थी। इस पर बेंच ने कहा कि कोर्ट कोई खुला मैदान नहीं है कि जहां कोई भी कभी भी कैसे भी आ जाए। Centre board of film certification ने फिल्म को ए सर्टिफिकेट दिया है और फिल्म से करीब कुछ सीन्स काटे गए हैं। केरल के पूर्व मुख्यमंत्री वी एस अच्युतानंदन के इंटरव्यू के सीन पर भी कट लगवाया गया है। और विवादों के बीच गायब लड़कियों को बत्तीस हजार से घटाकर तीन कर दिया गया है। फिल्म मेकर्स ने the Kerala story में आईएसआईएस ज्वाइन करने वाली लापता लड़कियों की संख्या को बत्तीस हजार से कम करके बदलकर तीन कर दिया है। फिल्म मेकर्स ने यूट्यूब पर फ्रेश टीजर भी रिलीज किया है और इस वीडियो की शुरुआत में ही बत्तीस हजार की जगह लड़कियों का नंबर तीन बताया गया है।
इसको लेकर काफ़ी बवाल हो रहा था कि बत्तीस हज़ार नहीं है। अब सवाल यह है कि बत्तीस हज़ार हैं या तीन हैं या दो हैं या कोई एक भी क्यों है? क्या मतलब ये मामला तभी बड़ा बनता है जब बत्तीस हज़ार हो जाती हैं और तीन हैं तो कम है? ऐसा तो कुछ नहीं है। आ, हमारे देश के सभी नागरिकों की जान और इज़्ज़त उतनी ही कीमती है। तो कुल मिलाकर मामला ये है कि इसे काफ़ी विरोध झेलना पड़ रहा है और ऐसा लगता है अब कि जिस तरह से विरोध हो रहा है उसको देखते हुए इस फिल्म को दर्शक देखने ज़रूर पहुंचेंगे। द कश्मीर फाइल्स के वक्त भी यही हुआ था, कहा गया था कि प्रोपेगेंडा है, लेकिन बाद में लोगों ने इसे साबित किया कि उसे देखना चाहते हैं, स्क्रीन भी बढ़ाए गए और जितना ये विरोध हो रहा है उसको देखकर ऐसा लगता है कि इसको देखने लोग ज़रूर जाएंगे। और कहीं ना कहीं एक फिल्म मेकर के तौर पर रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती भी है कि आप ऐसे सब्जेक्ट्स लोगों के सामने रखें। अगर कहीं का कोई विषय है, ठीक है, आंकड़े ऊपर नीचे हो सकते हैं, लेकिन विषय तो विषय है। ये दो के साथ हुआ या दो हज़ार के साथ हुआ, बात वो नहीं है। बात यह है कि दो के साथ भी हुआ तो क्यों हुआ। आप लोग इस पर अपनी क्या राय रखते हैं, इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।